दोस्तो वेलकम टू माय चानल मैं डॉक्टर मुशा उद्यार मूल रही है। आज मैं आपको ताजा ख़बर लेके आई। वह है UK के बलर्ड, कंटैमिनेटेज बलर्ड देने के स्कैंडल के बाहर है। अभी पिछले अपके BBC ने मंडे को ये न्यूज रिलिप की है। उसके ब बहुती बड़ा अखिनोना स्कैंडल है। उसमें लोग उसके 13,000 लोगों की मौत हो गए है। तीस हजार लोग उसके विक्तिन हो गए है। और किस से हो गए है। तो HIV से हो गए है। और Hepatitis C से हो गए है। उसके में उसके जानकारिक का है, जो एंक्वारी चालू हुई थी उसके प्रेस में उसे पेपर रिलीज हो गए है। और वो findings क्या है, यह भी हम देखेंगे उसमें। तो उन्होंने दो ग्रूप में यह जो स्कैंडल हुआ है कि contaminated blood, जो दूशिद blood था, वो 70 और 90 के दशक में यह 20 साल में यूपे में दिया गया था। और वो जो ग्रूप से वो कौन से थे, तो एक ग्रूप सा जिनको blood disorder था, blood disorder मने जिनको इनकी खून में cloths तायार मेल होते, वैसा एक ग्रूप था, जब हम surgery को जाते हैं, तो हम क्या देखते हैं, bleeding time और clotting time देखते हैं, जबी भी अपने को cut हो गया, कुछ injury हो गया, तो अपना खून, ठराविक समय के बाद बंध हो जाता है, तो clot होता है, फ्लेटलेट्स का जो clot होता है, वो इन एक नच्चरल क्रिया है, लेकिन कभी-कभी उसका disorder होता है, और एक बार cut हो जाएगा, तो खून बैता ही रहता है, तो उसके लिए, क्या ही लज़ करते हैं, तो उसके लिए, फैक्टर जो है, फैक्टर एट और फैक्टर नाइट, इंट्रा विलिएसी, वो जो रोगी है, उसमें देते हैं, और ये जो contaminated blood, सत्तर और नबे के दशक में दिया गया था, तो ये ग्रूप था और दूसरा ग्रूप था, जिन लोगों को blood transfusion, means blood की जरूरत थी, तो अब ये ऐसे कौन से लो surgery होगा, तो blood रलकता है, दूसरा, accidental कुछ हो गया, accidentally, किदर भी, उनके शहर में, तो वो लेके आते हैं, और उनको blood की जरूरत पढ़ती है, तो ये जो डो ग्रूप से, उन्होंने ये contaminated blood उनमें डाला, और वो पॉनकीस के blood थे, तो ये प्रिजनर माने क्रैदी लोगों के blood थे, और ड्रगिस्ट, जो drug users थे, उनके वो ये थे, और ये जो दवा देने के पास, ये blood उनके अंदर जाने के बाद, वो 70 और 90 के दशक में, UK में, बहुत सारे हीपाटाटीज C के पेशन्ट पाये गए, और HIV पेशन्ट को भी उन्होंने पाये गए, लेकिन आपको मालूम है, एकिर्स में HIV का डिटेक्ट हो गया, लेकिन उसमें पाये गए, उनकी संख्याम 80 से नम्यासव हो थी, और उसमें से क्या हुआ, इसमें से जादा करके लोगों की मौद भी हो गई, और जो विक्टिम थे, जो उनको ये वोग हुआ था, उनको ने अपने पार्टनर को, वाई को, या अजबन और उनको भी दिया था, और ये इतना घिनोना स्केंडल था, तो इसका पिछने 40 साल से उनको की लोग, उन्होंने और केस डाला, और उनको स्केंडल का रिजल्ट अभी आया है, लेकिन उनका प्रेस रिपोर्ट में क्या आया कि, ये जो दल्शक में बहुत सारे लोगों को दिया गया तो वो सैसेमिटी ही नहीं थी, मिस हिपाटेकिस C चेक अप करने की और HIV चेक अप करने की ये तो वो दल्शक में पैसेमिटी में थी, और जिनका वो लेके आते थे, वो सोर्स आफ बलड भी उनको मालूम नहीं था, तो अभी ये जो है, उसमें से बहुत सारे बल का इसमें था, तो उसमें 1,200-500 लोगs, 250 लोगs, 1,250 लोगs मारे गए और उसमें जो इंफेक्टे ठीपाटाइटीस सीरका था, वो में से 1,170 लोग मर गए, और बाके के जो विक्तिन थे, वो 27,000 लोग उसमें विक्तिन के रिसमें उबर आये, अब जो शेकें बलड बलड ग्रुप का मैंने बोला कि एक सर्वजरी एक्सिजेंट के केसेस में देते है, तो ये उसमें तो 27,000 पीपल्स को हिपाटेटिस का ने बोला हिपाटेटिस ही हो गया, और 80-100 पीपल्स को हिए हो गया, तो कि तब ये सिविरा ही नहीं थी, तो ये इतना बड़ा स्कैंडल, औ और आज उनके विक्टिम्स जो है, विक्टिम्स है, उन्होंने फिर एक इतना कैसे हो गया, तो उन्होंने केस वर्ज किया, और अभी ये स्कैंडल का बाहर निकल गया कि किसकी वज़े से और क्या हो गया, लेकिन अभी ये दश्रक में इसका कौन जिम्मेदार है, ये वो सर जिनको ग्रासित हो गए, उनका भी लिया, और जिनके जो परिजन थे, वो मर्गम्स, मदर होगी, फादर होगी, कोई भी होगया, वो मर गए, तो ओ भी कॉम्पेंसेशन है, ओ अभी यूके सर्थार के पास से कॉम्पेंसेशन मांग रहे हैं, तो व्यूवर्स, ये बातनी जो हुथी खवर, ओ मुझे दिल छूले हैं वाली समझें मैंने, इसे मैं आपके पास शेयर कर रही हूँ, तो कि जब HIV भी आया ना, तो ओ HIV, जिनको HIV हुआ था, उनके मन में जो नॉर्मल पेशन्ट है, उनके प्रती एक आकस निर्मान हुआ था, तो कि तब मैंने, पीछले मैंने वीडियो में बोला था कि, दो हजार चार के पहले, अगर किसी को HIV होता है, तो वो बेट सेंटेंस, उसके इलाज नहीं था, तो वो अगर पेशन्ट को होता है, तो वो मरी जाता है, ऐसा एक धारना ही थी, और वो सही भी था, क्योंकि तब दवाई नहीं थी, तो ओ ल इंजा के प्रति उनके मज में एक बद्ला लेने की चाहत मिर्मान होती थी, और वो तब भी जो पेशन्ट है, वो क्या करते थे, अपना कट करते थे, अपने सुई का किसी को मारते थे, अपना जो बलड है, वो किसी लोगों को कट करके उसमें डालते थे, तो उनको ये जो आकस था ना, तो वो तबी भी था, लेकिन ये जो स्कैंडल है, वो हुआ यूके में, तब वो जो तपास करने की अद्रना ही नहीं थी, लेकिन ये जो घिनोना प्रकार है, वो सच्चे में बहुती दूनास्पद है, और अभी भी कोई-कोई जो HIV पेशन्ट के मन में मुझे हुआ है, तो इसको क्यों नहीं, ये जो भावना है वो पलती है, तो व्यूवर्स मुझे लगता है कि आभी HIV का यार्टी तो आया है, तो ऐसे अगर मन में बुरे विठार आते होगे कि सिकेंग, तो रुपयाओ ताल दीजिए, और अगर ये आपको अच्छा लगा, तो सब कीघेह, एक दामेल, जोर कीघेहन ने में